हेलो दोस्तों, राधे राधे। Chokhi Cooking में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो आज अपन बनाएँगे khaata ro saag। तो चलो शुरू करते हैं। थोड़ा सा पालक तोड़ लेते हैं, थोड़ा सा धनिया, थोड़ी सी मेथी, थोड़ी सी लहसुन की आल और दो चार पत्ती बथुआ और थोड़ी सी राई की डांकल तोड़ लेते हैं और अपन थोड़ा सा गजरा तोड़ेंगे। तो मैंने लहसुन की आल, थोड़ा सा बथुआ, थोड़ा सा धनिया, थोड़ा सा पालक, थोड़ी सी मेथी और थोड़ी सी राई की डांकल और थोड़ा सा गजरा तोड़ लिया है। सभी चीज़ें मिक्स करके बनाने से खटाई सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। अब अपन इनको काट लेते हैं सभी सब्जियों को। थोड़ा सा बाजरा डाल करके और लगभग दो गिलास पानी मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है। अब अपन इस हरी सब्जी को इसमें डाल देते हैं और लगभग दो मिनट के लिए बॉईल करेंगे। तब तक अपन थोड़ा सा बाजरे का आटा लेकर के और छाछ में ऐसे घोल रेडी करेंगे। ध्यान रखिएगा दोस्तों, अच्छे से मिक्स करना है, इसमें गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। तो मैंने अच्छे से फेंट लिया है इसको, अच्छा सा घोल रेडी कर लिया है। इधर सब्जी अपनी बॉईल हो चुकी है। पूरी तरीके से बॉईल नहीं करनी है, मीडियम ही करनी है, क्योंकि ये बाद में सब्जी में भी पक जाएँगी। और अब ये घोल ऐड कर देंगे और लगातार चम्मच से चलाते रहेंगे, नहीं तो ये छाछ फट जाएगी दोस्तों। अब अपन दो तीन मिनट पकाने के बाद में इसमें ये जो लहसुन की चटनी थी वो ऐड कर देंगे। लहसुन को मैंने दरदरा पीसा है, ये आप देख सकते हैं। अच्छे से मिक्स करके और लगातार चलाते रहेंगे लगभग छः सात मिनट के लिए। तो आप देख सकते हैं उबाल आ चुके हैं अपनी सब्जी में और सब्जी अपनी बन करके रेडी है। अब अपन बाजरे की रोटी के साथ ऐसे मोर करके और ऐसे। तो दोस्तों, सर्दियों में khaata ro saag और बाजरे री रोटी रो अलग ही टेस्ट आवे है। आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपको हमारी ये recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। Thank you दोस्तों।